नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे जिसका नाम है jitesh ki baate। दोस्तों आज मैं आपको patanjali aloevera juice के बारे में पूरी जानकारी दूंगा, जैसे इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, कैसे इस जूस को आपको लेना चाहिए, इस जूस के नुकसान क्या-क्या हो सकते हैं, किन-किन लोगों को इस जूस का इस्तेमाल करना चाहिए और किन को नहीं, इस जूस का इस्तेमाल करने से पहले आपको क्या-क्या सावधानी रखनी है और साथ ही साथ इस जूस का फ़ायदा आपको कब तक मिलेगा और कितने समय तक मिलेगा, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा, कहीं पर भी स्किप मत करिएगा, तभी आपको हर एक बात की सही और सटीक जानकारी प्राप्त होगी। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे आपको ऐसे ही महत्वपूर्ण भरी जानकारियां लगातार मिलती रहें। दोस्तों बात करें इस जूस की, तो जो आप ये aloevera juice की बोतल देख रहे हैं, ये एक लीटर जूस की बोतल है जिसका प्राइस 200 रुपीज़ यानी 200 रुपये है और इसे आप किसी भी patanjali स्टोर से आसानी से खरीद सकते हैं या फिर ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। अगर ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है, जहां पर जाकर आप इसे डिस्काउंट के साथ खरीद सकते हैं। दोस्तों बात करें इस patanjali aloevera juice की, तो ये 5 महीने की डेट के साथ आता है, यानी जो इसकी सेल्फ लाइफ होती है वो केवल 5 महीने की ही होती है। और एक बार अगर आपने इस जूस को ओपन कर लिया तो आपको ये जूस 1 महीने के अंदर ही ख़त्म करना होगा, तभी आपको इसके बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों अब बात करेंगे इसके अद्भुत फायदों के बारे में। नंबर 1, एलोवेरा का जूस पीने से चेहरे पर चमक आती है, क्योंकि चेहरे की कील मुहासे और स्किन से संबंधित जो भी बीमारी का संबंध होता है वो सीधा पेट से होता है। तो एलोवेरा का जूस पेट से संबंधित बीमारियों को ख़त्म करके आपके चेहरे पर चमक लाता है। नंबर दूसरा, अगर आपको भूख ना लगने की समस्या है तो एलोवेरा का जूस आपके लिए एक रामबाण की तरह साबित हो सकता है। ये आपकी भूख न लगने की परेशानी को दूर करता है, क्योंकि पेट साफ ना होने की वजह से या फिर पेट में कुछ विकारों के कारण भूख न लगने की समस्या रहती है। तो अगर आपका पेट साफ नहीं रहता या फिर पेट से संबंधित कोई रोग या विकार रहता है तो आप खाली पेट एलोवेरा जूस का सेवन करें। पानी के साथ इस जूस का सेवन करने से आपके पेट संबंधित रोग या विकार या फिर कब्ज की समस्या भी आसानी से दूर होती है। नंबर तीसरा, दोस्तों एलोवेरा का जूस खाली पेट पीने से हमारे शरीर के रेड ब्लड सेल्स की संख्या बढ़ने लगती है। तो ऐसे में अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो आप रोजाना एलोवेरा का जूस पीजिए।
नंबर चौथा, दोस्तों अगर आपको अक्सर सिर में दर्द रहता है तो आप एलोवेरा का जूस खाली पेट पीजिए, जिससे आपका अधिकांश रहने वाला सिर में दर्द से छुटकारा मिलेगा। नंबर पांचवा, एलोवेरा में मौजूद एंटी माइक्रोबायल प्रॉपर्टी आपके दांतों को साफ रखती है और इसके साथ बैक्टीरियल इन्फेक्शन से भी आपको बचाती है। मुंह में अगर छाले होते हैं तो एलोवेरा का जूस उन्हें भी दूर करने में काफ़ी मदद करती है। नंबर छठा, दोस्तों अगर आपको बाल झड़ने की समस्या रहती है तो आप आंवला जूस और एलोवेरा जूस को मिक्स करके ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, जिससे आपके बाल झड़ने की समस्या भी कम होने लग जाएगी और आपके बाल मजबूत होने लगेंगे। नंबर सातवां, दोस्तों वजन को कम करने और वेट मैनेजमेंट में एलोवेरा का जूस काफ़ी हेल्प करता है, क्योंकि अगर आपका ओवरवेट है तो आपका डाइजेशन सिस्टम और metabolism पक्का सही से काम नहीं कर रहा है। तो अगर आप अपने डाइजेशन सिस्टम को और metabolism को आंवला और एलोवेरा का इस्तेमाल करके मजबूत करते हैं और साथ में 20 से 25% डाइट को कंट्रोल करते हैं तो आप 100% नेचुरल तरीके से अपना वजन कम कर पाएंगे। और साथ ही साथ ये हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी काफ़ी बढ़ाता है। भले ही इस जूस का स्वाद काफ़ी कड़वा लगे, लेकिन इसके फ़ायदे काफ़ी अद्भुत हैं। तो चलिए अब बात करते हैं इसके सेवन करने की विधि। दोस्तों इस जूस को आप दिन में दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सुबह अगर आप खाली पेट इस एलोवेरा जूस को पीते हैं तो आपको इसके बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अगर बात करें इसको लेना कैसे है तो 15 से 25 एमएल आधे गिलास पानी में मिक्स करके लेना है। दोस्तों बात करें इसके सावधानी की, तो जो भी प्रेग्नेंट लेडी हैं या फिर स्तनपान करती हैं यानी ब्रेस्ट फीडिंग करने वाली महिलाएं हैं तो वो इस एलोवेरा जूस का इस्तेमाल करने से बचें। और इसके साथ अगर आपको कोई भी सीरियस बीमारी है तो इसका इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। दोस्तों मैं दावे के साथ बोल सकता हूं कि आपके मन में ये क्वेश्चन ज़रूर आ रहा होगा कि इसका रिजल्ट हमको कब तक देखने को मिलेगा। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये एक नेचुरल प्रोसेस है जो धीरे-धीरे काम करती है, लेकिन हमेशा के लिए करती है। दोस्तों अगर आप एलोवेरा जूस पीते हैं तो आपके बाल और स्किन से संबंधित समस्याओं में ज़बरदस्त तरीके से फ़ायदा देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप इसको 3 से 4 महीने के लिए लगातार इस्तेमाल करते हैं तो आपको इसके बढ़िया फ़ायदे देखने को मिलेंगे। इसलिए आप इसको लगातार इस्तेमाल करिए, क्योंकि ये एक नेचुरल प्रोडक्ट है जिससे आपको बढ़िया फ़ायदा देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स अभी तक देखा नहीं गया है, क्योंकि ये एक नेचुरल प्रोडक्ट है। लेकिन शुरुआती दिनों में आपको इसका टेस्ट कुछ अजीब लग सकता है, लेकिन आप इसको अगर लगातार 4 दिन तक यूज़ करेंगे तो आपके टेस्ट में कोई परेशानी नहीं आएगी, क्योंकि आपको इसके टेस्ट की आदत पड़ जाएगी।
तो दोस्तों, कैसी लगी वीडियो? अगर कोई भी डाउट्स आपके मन में रह गया है तो मुझे कमेंट्स ज़रूर करिए, मैं उसका आंसर आपको ज़रूर दूंगा। तो तब तक के लिए बस इतना ही। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ही महत्वपूर्ण भरी जानकारियाँ लगातार मिलती रहे तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करिए। अपना कीमती समय इस वीडियो को देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।